Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। एक मित्र ने दूसरे मित्र को एक प्रार्थना सभा में निमंत्रण दिया और उस दूसरे मित्र का जीवन उस शाम बदल गया। अर्थात उसके जीवन में एक नया अध्याय शुरू हुआ। उसने Prabhu Yishu मसीह के क्षमा और प्रेम के बारे में जाना और उस दिन उसने वास्तविक अपने पापों से पश्चाताप करके Prabhu Yishu को अपना उद्धारकर्ता, अपना गुरु, अपना प्रभु करके ग्रहण किया। उसने उस अनुभव को महसूस किया जो Prabhu Yishu के लहू से धुलने से एक पापी को मिलती है, जो पापों की क्षमा का आनंद एक व्यक्ति को मिलता है। उस व्यक्ति का नाम कैलाहन था और कैलाहन का जो अब तक जीवन रहा था वो एक बुरा जीवन रहा था। उसका वो कई बार जेल जा चुका था, वो एक क्रुक बदमाश था और आ, पुलिस में उसके रिकॉर्ड्स थे। लेकिन उसके जीवन में जब भारी बदलाव आया, काफी लंबे समय तक आ, उसके ऊपर कोई ऐसी बात नहीं आई, ऑब्वियसली उसका जीवन बदल गया था। तो उसने सोचा कि क्यों न मैं मेरे जो पुलिस में और राज्य के लॉ और क्राइम के जो ऑफिस होगा उसमें से मेरे सारे रिकॉर्ड्स को मैं हटवा दूँ, क्योंकि अब मेरा जीवन बदल गया है। मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई भी मेरा ऐसा रिकॉर्ड रहे जिससे ये जाना जाए कि मेरा भूतकाल कितना बुरा था। फिर भी कुछ समय तक उसने देखा था कि पुलिस इसको इस पर निरंतर निगरानी रखती थी, क्योंकि उसका बैकग्राउंड ऐसा था पहले। लेकिन बाद में पुलिस ने भी एहसास किया कि वास्तव में इसके जीवन में बड़ा चेंज आया है। तो जिस पुलिस स्टेशन से वो अरेस्ट होता था या कई बार अरेस्ट हुआ होगा, उसने एक वकील को हायर करके उस पुलिस स्टेशन से अपने फोटो निकलवा दिए ताकि उसकी कोई तस्वीर ना रहे। आ, ये कोई प्रोसीजर मैं सोचता हूँ होता होगा, तभी वो ये कर पाया। फिर उसके मन में ये एक इच्छा थी कि जिस जेल में वो रहा था उस जेल में से भी उसके फोटो हटवा दिए जाए और जो भी उसके और आइडेंटिफिकेशन प्रिंट्स थे, मानो जैसे फिंगरप्रिंट्स होते हैं, उसकी ये इच्छा थी कि वो भी वहाँ से हटा दिए जाए। तो उसने उसके लिए भी एक रिक्वेस्ट किया, लॉयर को हायर किया, लेकिन उसको ये चिट्ठी उस राज्य से आई कि तुमने पुलिस स्टेशन से तो अपने फोटोज हटाए हैं, लेकिन ये नहीं हो सकता कि हम राज्य के रूप में तुम्हारे ये फोटोज यहाँ से हटाएँ। वो जेल के वार्डन ने ये चिट्ठी उसको लिखी। तो बड़ा निराश था और इसकी अब उम्र भी बढ़ रही थी। तो एक समय आया कि जब वो एक सैनिटोरियम में कुछ दिन बिताना गया, कुछ दिन बिताने के लिए गया। सैनिटोरियम एक तौर से ये हेल्थ रिसोर्ट होता है, जहाँ पे लोग कुछ समय छुट्टी लेकर कुछ दिन, एक हफ्ता, दो हफ्ता बिताते हैं अपनी हेल्थ को रिन्यू करने के लिए। वो हॉस्पिटल नहीं है, लेकिन एक रेस्ट सेंटर है और उन हेल्थ रिसोर्ट्स के कुछ रूल्स होते हैं जिसको फॉलो करने से कुछ आदमी रिफ्रेश होता है। ऐसा हमारे साउथ इंडिया में भी है हेल्थ रिसोर्ट्स। तो वो वहाँ पर गया था और कोइंसिडेंटली सौभाग्य की बात थी कि वहाँ उस समय तीन गवर्नर भी आ रखे थे। तो खैर उसको ऐसी कोई उसके मन में आ, कोई ऐसा विशेष ऐसा कोई प्लान नहीं था कि मैं इनको निवेदन करूँ, लेकिन उनका कोई इंटरनल फंक्शन हुआ, आपस में मिलके वो कुछ फंक्शन ऐसा करते हैं, तो उसमें इसको स्पीच देने का आ, के लिए निवेदन किया गया कैलाहन को। तो उसने उस स्पीच में अपने जीवन की कथा को बताया, अपनी गवाही बताई, कैसे उसका जीवन पहले इतना खराब था और कैसे Prabhu Yishu ने उसके जीवन को बदला। और उसने उसने उस बात बात में कहा कि क्योंकि अब मेरा जीवन ठीक हो गया था, मैंने बहुत कोशिश की कि मेरे जेल के रिकॉर्ड्स हटाए जाएँ, लेकिन ये हो नहीं पाया। इस बात का मुझे एक गिला रहता है। तो इसकी कहानी सुनकर जो उस राज्य का गवर्नर कोइंसिडेंटली वही था, वो अपने आँख को पोंछ रहा था, मतलब उसको उसकी जीवन की भावुक जो घटनाएँ हुई उसको सुनकर ये गवर्नर का दिल भी पिघल गया। और खैर फिर थोड़ा समय और चला गया, ये लोग अपनी अपनी जगहें चले गए। और एक दिन कैलाहन को एक चिट्ठी आती है कि मुझे बहुत आनंद है कि मैं इस पत्र के साथ तुम्हारे जेल में जो फोटोग्राफ्स थे वो भेज रहा हूँ और हमने इसको एक स्पेशल रिक्वेस्ट के रूप में आपके लिए किया है। और जो भी आपके और रिकॉर्ड्स थे आइडेंटिफिकेशन के, वो हमने जेल से हटा दिए और मेरी शुभकामनाएँ तुम्हारे बाकी जीवन के लिए। और उसी गवर्नर के सिग्नेचर थे, है ना? मतलब एक ऑफिशियल लेटर कैलहन को मिला। तो इस घटना से, जो सच्ची घटना है, तो उससे पता चलता है कि कैसे आदमी के दृष्टि में, मनुष्य की दृष्टि में किसी को सही ठहराना कितना मुश्किल है। ये जो व्यक्ति था जिसका जीवन बदल गया, वो मकार नहीं था, वो वास्तव में एक जेन्युइन आदमी था, जेन्युइन आदमी हो गया था। और प्रोसीजर्स थे जिसके कारण वो अपने रिकॉर्ड्स को हटा सकते थे या सील करा सकते थे, है ना? तो उसने पूरी कोशिश की, लेकिन एक करके एक करके एक उसको हर्डल्स आते रहे। लेकिन फाइनली मेरी सोचे परमेश्वर ने उसकी इच्छा को देखा और उस बात को भी उसके लिए किया। इन बातों से शायद कुछ ना कोई मायने नहीं रखता। सबसे बड़ी बात यह थी कि उसके लाइफ में इतना भारी परिवर्तन आया और परमेश्वर की दृष्टि में अब वो ठीक हो गया था, है ना? वो धर्मी ठहर गया था परमेश्वर की दृष्टि में। लेकिन ये उसकी इच्छा थी, उसके देखने का दृष्टिकोण था जिसकी उसको स्वतंत्रता थी। लेकिन फिर भी इस पृथ्वी पर जब एक व्यक्ति कोई गुनाह कर देता है तो औरों की दृष्टि में फिर से वो रिस्पेक्ट पाना, समाज की दृष्टि में फिर से वो आदर पाना बहुत मुश्किल है। लेकिन हम देखते हैं कि परमेश्वर का नजरिया क्या है। मनुष्य आसानी से क्षमा नहीं करता, क्षमा कर भी देता है तो भूलता नहीं है। लेकिन परमेश्वर का दृष्टिकोण क्या है? देखिए, Prabhu Yishu मसीह जब इस जगत में आया तो उसने एक कदम आगे लिया, पहले लिया, हम पापियों को धर्मी ठहराने के लिए। Bible में धर्मी ठहराने का सिंपल अर्थ यह है, बाइज्जत बरी करना। यह कहना कि मैं इसके अंदर अब कोई भी गलती, गुनाह या फॉल्ट नहीं देखता, और जब नहीं देखता तो ये बाइज्जत बरी है। शांति से अपने घर जा। जैसे Prabhu Yishu ने कहा, बेटे तेरे पाप क्षमा हुए।
एक जगह कहा, हे स्त्री, तेरे विश्वास ने तुझे बचा लिया, शांति में जा। तो Prabhu Yishu मसीह ने कलवरी के क्रूस पर अपना लहू बहा दिया ताकि हम धर्मी ठहर सके। बहुत बड़ी कीमत चुकाई। एक <clears throat> महसूल लेने वाला टैक्स कलेक्टर था उस समय। टैक्स कलेक्टर्स को बहुत बुरा माना जाता था क्योंकि वो गरीब लोगों से पैसा ऐंठते थे, ज़्यादा लेते थे और अपनी अय्याशियों पे खर्चते थे। मोटा मोटा परसेंटेज जो थे, मैं नहीं कह रहा हूँ कि सारे ऐसे थे, लेकिन ज़्यादातर उनको वैश्याओं की कैटेगरी में माना जाता था। इतना उनका व्यवहार बुरा था कॉमन लोगों के साथ। तो एक टैक्स कलेक्टर परमेश्वर के प्रार्थना के भवन में जाता है और वो अपनी छाती पीट कर परमेश्वर से प्रार्थना करता है, हे परमेश्वर, मुझ पापी पर दया कर। उसने एहसास किया कि ये सब कुछ मेरे पास है, लेकिन मुझे परमेश्वर की दया की आवश्यकता है अब। मेरे पाप मुझे बादलों की तरह घेरे हुए हैं, इसलिए वो चिल्ला उठता है, मुझ पापी पर दया कर। और Prabhu Yishu कहता है, ये व्यक्ति धर्मी होकर घर गया। यानी इसकी पुकार को सुन के परमेश्वर ने इसके सारे पापों को क्षमा किया। है ना? सिर्फ परमेश्वर क्षमा नहीं करता, उसकी सजा भी उसने अपने ऊपर ली। Prabhu Yishu ने क्रूस पर मेरे और आपके पापों की सजा उठाई। इसके विपरीत एक धर्मगुरु था, वो उसी प्रार्थना भवन में था और वो मनी मन में प्रार्थना कर रहा था और अपनी अपनी बड़ाई और तारीफ कर रहा था। किसके सामने? परमेश्वर के सामने, कि मैं उपवास रखता हूं हफ्ते में दो बार और मैं दान देता हूं, जो मुझे दान मिलता है उससे मैं दान देता हूं और मैं अंधेर गर्दी नहीं करता। और फिर उस महसूल लेने वाले टैक्स कलेक्टर को देख के परमेश्वर से कहता है, और मैं इस तरह, इस आदमी की तरह बुरा नहीं हूं, मैं बहुत अच्छा हूं। परमेश्वर को कह रहा है वो, उस पवित्र परमेश्वर को जो पाप को देख नहीं सकता, उसको कह रहा है कि देखो प्रभु मैं कितना अच्छा हूं। और उसकी भक्ति रिजेक्ट की गई, इनकार की गई, जबकि बड़ा धर्मगुरु था, समाज में जाना जाता था, लेकिन रिजेक्ट की गई। परमेश्वर टूटे हुए मन और पिसी हुई आत्मा को एक्सेप्ट करता है, ग्रहण करता है और ऐसे लोगों को वो धर्मी ठहराता है, है ना। और Bible बताती है कि हम विश्वास से धर्मी ठहरते हैं, विश्वास से, कर्मों से नहीं।
किस बात पे विश्वास? कि Prabhu Yishu ने मेरे खातिर अपनी जान क्रूस पर दी और मृतकों में से तीसरे दिन जी उठा, है ना? परमेश्वर मुझसे प्रेम करता है, इसलिए मेरे खातिर इतना बड़ा दुख उठाया। और ये सत्य है, है ना? ये सत्य है कि परमेश्वर हमसे, मुझसे, आपसे प्रेम करता है। Bible कहती है गॉड is love, परमेश्वर प्रेम है। Prabhu Yishu आपको आशीष दे।